हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? class 10th geography chapter पाँचवा हमारा बिहार कृषि एवं वन्य संसाधन। देखिए, इस अध्याय में हमें जो भी चीज़ें पढ़नी है वो बिहार से संबंधित ही पढ़नी है, ठीक है। सबसे पहले हमें पढ़ना है कृषि एवं वन संसाधन, बिहार की कृषि की स्थिति कैसी है, कौन-कौन सी फसलें उगाई जाती हैं और उसका वितरण कैसा है, वन कैसे हैं और किन-किन जिलों में वन पाए जाते हैं, वो सारी तमाम बातें हमें अध्ययन करनी है, ठीक है। आइए इस अध्याय के जितने भी सारे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों तरीके के क्वेश्चन देखिए।
देखिए हम लोग हल करते हैं।
सबसे पहले है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। पहला है, बिहार में कितने प्रतिशत क्षेत्र में खेती की जाती है। यहाँ पे धरातलीय क्षेत्र की बात की गई है, भूमि, ठीक है। आइए देखिए, यहाँ पे आप नज़र डालेंगे बिहार का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है, तिरानवे पॉइंट छः लाख हेक्टेयर है, जिसमें चौंसठ लाख बाढ़ से ग्रस्त है और fifty nine point three six प्रतिशत पे ही खेती की जाती है और चालीस फीसदी, चालीस प्रतिशत जो कृषि क्षेत्र है वो बेकार हो जाता है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो 59.36 यानी लगभग हम 60% कह सकते हैं। तो इसका होगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा, 60% भाग पे खेती की जाती है, ठीक है, 40% बेकार हो जाता है। दूसरा है राज्य की यानी बिहार की कितनी प्रतिशत जनसंख्या कृषि कार्य में लगी हुई है, किसी कृषि कार्य में इन्वॉल्व है, कितनी प्रतिशत पॉपुलेशन वो बताना है। तो यहाँ पे आप नज़र डालेंगे तो 80% आबादी कृषि पर डिपेंड है, यही उनकी आय का स्रोत है। ऑप्शन नंबर ए हमारा 80%। तीसरा है, इनमें से कौन सा गन्ना उत्पादक जिला नहीं है। देखिए यहाँ पे बिहार के चार जिले हैं, तो गन्ना उत्पादन रोहतास में नहीं होता है, ये साउथ का भाग है, ठीक है, दक्षिण बिहार है। यहाँ पे चावल सबसे ज़्यादा होता है सिंचाई के माध्यम से नहरों द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी गन्ना नहीं होता। इसके बाद चौथा, बिहार के जूट उत्पादन में क्या हो रहा है, वृद्धि हो रही है, गिरावट हो रही है, हमें बताना है। तो यहाँ पे देखिए जूट की खेती पे जब आप नज़र डालेंगे तो यहाँ पे पाएंगे आप कि इसकी तेज़ी से गिरावट हो रही है जूट उत्पादन में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा हमारा। इसके बाद पाँच नंबर, तंबाकू उत्पादन क्षेत्र है। तंबाकू उत्पादन कहाँ होता है बिहार में? देखिए बिहार में तंबाकू गंगा का दियरा क्षेत्र उपयुक्त माना जाता है, तो इसका होगा ऑप्शन नंबर डी हमारा, गंगा का दियरा क्षेत्र। छः नंबर, कोसी नदी घाटी परियोजना आरंभ हुआ, किस वर्ष आरंभ हुआ वो बताना है। यहाँ पे समझिए, कोसी नदी घाटी परियोजना कल्पना शुरू हुई, यानी पहले सोचा गया अठारह सौ छियानवे में, लेकिन वास्तविक तौर पे आरंभ हुआ 1955 में। लेकिन ऑप्शन में देखिए 1955 नहीं है, उन्नीस सौ चौवन है, तो आपको इसको 1955 बना लेना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा 1955 में। सातवां देखिए, गंडक परियोजना का निर्माण किस स्थान पे हुआ है वो बताना है। देखिए गंडक नदी घाटी जो परियोजना है यूपी और बिहार संयुक्त रूप से दोनों की परियोजना है और भारत और नेपाल सहयोग से वाल्मीकि नगर के पास शुरू किया गया, ठीक है।
ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा, वाल्मीकि नगर। आगे बढ़ते हुए देखिए आठवां सवाल, बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? मैंने आपको बताया कि साउथ बिहार क्षेत्र में रोहतास डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा होती है और यहाँ पे चावल का उत्पादन भी ज़्यादा होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। नौ नंबर देखिए, बिहार में कितने अधिसूचित क्षेत्र में वन का विस्तार है? ठीक है, वो यानी क्षेत्रीय विस्तार हमें बताना है कितना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बिहार में कुल 6374 वर्ग किलोमीटर अधिसूचित वन क्षेत्र, हमें तो यही पूछा जा रहा है। देखिए सवाल में बिहार में कितने अधिसूचित हैं, तो 6374, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। दसवां है, कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है, वो बताना है। कुशेश्वर स्थान जो है दरभंगा जिला में है, ठीक है, वन्य जीव संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका होगा ऑप्शन नंबर बी हमारा। ग्यारह, कांवर झील स्थित है, कौन से जिले में स्थित है कांवर झील? देखिए कांवर झील की बात की जाए, ये प्रवासी पंछियों का क्या है, पड़ाव है। ये कहाँ है? बेगूसराय जिला अंतर्गत मझौवा अनुमंडल में 2500 एकड़ में फैला कांवर झील है, ठीक है, यानी पंछियों का ये स्थान है, पंछियाँ रहती हैं। कहाँ है? बेगूसराय जिले में है। तो इसका होगा ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही होगा। बारह नंबर, संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है? हम सभी जानते हैं ये पटना में है, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही होगा।
उसके बाद देखिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन तेरह नंबर क्या है,
बिहार में धान की फसल के लिए उपयुक्त भौगोलिक दशाओं का उल्लेख करें। क्या मतलब समझ में आया? देखिए अगर हम बिहार में धान की खेती करना चाहें तो वहाँ पे कौन सी भौगोलिक दशाएं मौजूद हैं, यानी उस वहाँ की मिट्टी कैसी है, ठीक है, बारिश कैसी होती है, समय पे बारिश होती है कि नहीं, सिंचाई की कैसी व्यवस्था है, तो उसे कहा जाता है भौगोलिक दशाएं। समझ में आ गया? जलवायु भी हो जाएगी। तो आइए इसका आंसर लिखते हैं हम लोग। तो देखिए इसका आंसर हम यहाँ से करेंगे। धान बिहार की खाद्यान्न फसलों का एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। भदई, अगहनी तथा गर्मा अर्थात तीने तीन फसल लगाई जाती है, ठीक है, ये धान की, और इसकी खेती राज्य के सभी भागों में होती है। और यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए ये आंकड़े हैं 2006 से 7 में यहाँ 33.54 लाख हेक्टेयर भूमि पर लगभग 50 लाख टन धान का उत्पादन दर्ज किया गया। और इसी तरीके से आपको यहाँ तक कर लेना है, ठीक है। दूसरा सवाल देखिए, में दलहन के उत्पादन एवं वितरण का संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत करना है। दलहन मतलब दाल वाली प्लांट का, पौधे का, कृषि का उत्पादन कैसा होता है, वितरण यानी किन किन जिलों में होता है, कहाँ कहाँ जाता है, उसका संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत करना है। देखिए इसका आंसर हमारा ये रहा, ये पूरा आपको लिखना है। बिहार में दलहन फसलों में चना, मसूर, खेसारी, मटर, मूंग, अरहर, उड़द, ठीक है, तथा कुर्थी प्रमुख है। इसमें चना, मसूर, खेसारी, मटर एवं गर्मा मूंग रबी दलहन की फसलें हैं, जबकि अरहर एवं मूंग खरीफ दलहन की फसलें हैं, ठीक है।
तो ये पूरा लिखते हुए आपको यहाँ तक कर लेना है। इसमें ज़िला देखिए, इसमें वितरण भी आ जाएगा, कौन से ज़िले में ज़्यादा होता है। पटना ज़िला सबसे आगे है, औरंगाबाद, कैमूर दूसरे और तीसरे स्थान पे होता है। तो इसका वितरण हो गया, ठीक है। और उत्पादन देखिए कितना होता है, वो सभी आ जाएंगे इसमें। देखिए आगे बढ़ते हुए पंद्रह नंबर सवाल, कृषि बिहार की अर्थव्यवस्था की रीढ़ है, इस कथन की व्याख्या करें। जी बिल्कुल है, क्योंकि बिहार में जो लोगों की आय है, ठीक है, जो उपार्जन के जो संसाधन है, ये लोग अस्सी प्रतिशत लोग कृषि पर ही डिपेंड हैं, ठीक है। तो आइए इसका आंसर हम काफ़ी अच्छे से ऐसे लिखेंगे, बिहार की अर्थव्यवस्था कृषि पर आधारित है, ठीक है, या यह एक कृषि अर्थव्यवस्था है।
तो देखिए इसका आंसर हम लोग लिखते हैं।
हम कह सकते हैं यहाँ अस्सी प्रतिशत आबादी कृषि पर निर्भर है। बिहार में लगभग पचासी फीसदी, पचासी प्रतिशत आबादी, पचासी प्रतिशत आबादी गाँव में रहती है। कृषि उनकी आय का एकमात्र स्रोत है। बिहार विभाजन के बाद कृषि का महत्व अधिक बढ़ गया है, ठीक है। यहाँ चार फसलें भदई, अगानी, रबी और गर्मा उगाई जाती है। अतः हम कह सकते हैं बिहार की अर्थव्यवस्था कृषि पर आधारित है। तो ये आपका कंप्लीट आंसर हो जाता है। समझ में देखिए सोलह नंबर, नदी घाटी परियोजनाओं के मुख्य उद्देश्य को लिखें।
आगे बढ़ते हुए देखिए।
देखिए नदी घाटी जो परियोजनाएं बनाई जाती है उसका कई उद्देश्य होता है, ठीक है, जैसे जल विद्युत करना, ठीक है, बाढ़ की रोकथाम करना, ठीक है, पर्यटन भी हो गया, और नहरों द्वारा सिंचाई करना। तो इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे, देखिए इसका आंसर हम लिखेंगे सोलह का, नदी घाटी परियोजनाओं के मुख्य उद्देश्य निम्न हैं। पहला है नहरों के विकास पर सिंचाई की व्यवस्था करना, बाढ़ पर नियंत्रण करना, तीसरा पर्यटन के अवसर विकसित करना, चौथा है जल विद्युत का उत्पादन करना। सत्रह नंबर देखिए, बिहार में नहरों के विकास से संबंधित समस्याओं को हमें लिखना है। बिहार में नहरों का विकास क्यों होने में क्या समस्याएं आ रही है वो हमें लिखना है। तो देखिए इसका आंसर लिखेंगे, बिहार के नहरों के विकास से संबंधित समस्याएं निम्न तरीके से देखते हैं। पहला है राज्य सरकार की उदासीनता, राज्य सरकार ज़्यादा इस पर क्या ध्यान नहीं दे रही है, ठीक है। दूसरा है बारहमासी नदियों का अभाव, यहाँ ऐसी नदियाँ होती है जो बारहमासी नहीं है, सिर्फ बारिश वाली मौसम में ही बहती है, उसमें पानी होता है, नहीं तो सूख जाती हैं। तीसरा है पूंजी का अभाव, सरकार के पास पर्याप्त मात्रा में रुपया पैसा नहीं है। और चौथा है अनुकूल परिस्थितियों का अभाव। देखिए जब नहरें बनाई जाएंगी तो क्या होगा, ज़मीन चाहिए, तो कई खेतों की ज़मीन के सरकार को खरीदना पड़ेगा किसानों से, ठीक है, और बनाने के लिए परिस्थिति भी वैसी नहीं है कहीं ज़मीन, क्योंकि जब हम नहर बनाएंगे तो बांध बनाएंगे, ठीक है, तो बांध बनाने के लिए क्या चाहिए, पूंजी चाहिए, यानी अनुकूल परिस्थितियाँ नहीं है, ज़मीन का अभाव है, ठीक है, हम इसको इस तरीके से नहीं बना सकते हैं। तो यही आपको चार समस्याएं लिखनी है नहरों के विकास में।
आगे बढ़ते हुए देखिए अठारह नंबर सवाल क्या है, बिहार के किस भाग में सिंचाई की आवश्यकता है और क्यों? देखिए बिहार में साउथ बिहार के क्षेत्र में, रोहतास जिले के क्षेत्र में सिंचाई की ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि वहाँ पे बारिश कम होती है और सिंचाई के नहरों के द्वारा ही वहाँ पे की जाती है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे, बिहार के दक्षिण भाग में सिंचाई की आवश्यकता है। दक्षिण भाग बिहार में प्रमुख जिले रोहतास, गया, जहानाबाद इत्यादि शामिल है। यहाँ वर्षा कम तथा नहरें की कमी है, अतः यहाँ सिंचाई की आवश्यकता है। इसके बाद देखिए उन्नीस नंबर, बिहार में वनों के अभाव के चार कारण हमें लिखना है। बिहार में वन क्षेत्र कम पाए जाते हैं, इसका क्या कारण है? तो देखिए इसका कारण लिखेंगे। बिहार में वनों के अभाव के निम्नलिखित कारण। पहला है विभाजन के बाद जब झारखंड बिहार से विभाजित हुआ तो अधिकतर वन झारखंड में चले गए, ठीक है, वो अब झारखंड के कहलाएंगे न कि बिहार के। तो पहला कमी हो गया। दूसरा, जो भी कुछ वन बचे थे तो कृषि कार्य में उसे शामिल कर लिया गया, उस वहाँ पे खेती की जाती है वन उसको विनाश करके। और तीसरा है वनों के महत्व से संबंधित जागरूकता की कमी है बिहार में, इसलिए वन लोग काट दे रहे हैं और खेती कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको तीन लिखना है कारण। इसके बाद देखिए बीस नंबर सवाल क्या है, संक्षेप में शुष्क पतझड़ वन की हमें चर्चा करना है, ये कैसे वन होते हैं इसके बारे में बताना है, ठीक है। देखिए इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, लिखेंगे बिहार पूर्व मध्यवर्ती भाग तथा दक्षिण पश्चिम पहाड़ी भागों में इस प्रकार के वन मिलते हैं। कैसे? शुष्क पतझड़ वन मिलते हैं, ठीक है। तो कैमूर रोहतास जिले में इसका अधिक विस्तार है। यहाँ प्रमुख वृक्ष कौन से हैं? खैर, बहेड़ा, पलास, महुआ, अमतला, शीशम, नीम, हरे पलास, यानी एक साथ पत्ते ये गिराते हैं। तो बस यहाँ तक आपको कर लेने हैं, ज़्यादा लंबा नहीं ले जाना है, ठीक है, बस यहाँ तक। अब इसके बाद देखिए इक्कीस में क्या है, बिहार में ऐसे जिलों के नाम हमें बताना है जहाँ वन्य विस्तार एक भी प्रतिशत से कम है, काफ़ी कम है। तो देखिए इसका हम आंसर यहाँ से लिखेंगे, सीवान, सारण, भोजपुर, बक्सर, पटना, गोपालगंज, ये सारे ज़िले हैं जहाँ पे वन एक प्रतिशत से भी कम वन मिलते हैं। तो यहाँ से जहाँ हाईलाइट मैंने किए हैं यहाँ से और यहाँ तक हो गया। इसके बाद देखिए बाईस नंबर क्या है, बिहार में स्थित राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, और अभ्यारण्यों की संख्या हमें बताना है। देखिए राष्ट्रीय उद्यान एक ही है पटना में संजय गांधी, और अभ्यारण्य की संख्या बताना है कितनी संख्या है टोटल, ये दोनों बताएंगे। और फिर उसके बाद हमें इसमें से दो अभ्यारण्य की चर्चा करना है। जब हम संख्या बताएंगे तो इनमें से कोई भी दो अभ्यारण्य की चर्चा करना है, बारे में लिखना है, ठीक है। तो आइए लिखते हैं। तो देखिए इसका आंसर हम इस तरीके से लिखेंगे, बिहार में एकमात्र उद्यान तथा चौदह अभ्यारण्य है। राष्ट्रीय उद्यान संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान पटना।
और देखिए चौदह अभ्यारण्य हमने बता दिया और इसमें से दो का हमें जिक्र करना है। दो अभ्यारण्य, कांवर झील यह बेगूसराय ज़िले में है और ये मझौवा अनुमंडल में पच्चीस सौ खंड एकड़ फैला हुआ है और ये पंछियों के लिए है। और दूसरा है कुशेश्वर, ये प्रवासी पंछियों आकर ठहरते हैं तथा यहाँ पंछियों का शिकार वर्जित। question answer हमारा प्रारंभ हुआ। क्या है पहला, बिहार की कृषि की समस्याओं पर विस्तार से चर्चा हमें करना है। बिहार की कृषि अच्छी तरह के तरह से विकसित नहीं है और खेती में कौन-कौन सी समस्याएँ आ रही हैं उसके बारे में बताना है। देखिए कृषि की समस्याएँ, प्रॉब्लम्स ऑफ एग्रीकल्चर। देखिए यहाँ बिहार की 90% आबादी देहातों में रहती है और 80% जनसंख्या कृषि पर आश्रित है, ठीक है, और ये अनेक समस्याओं से जूझ रही है। ये लाइन लिखते हुए फिर यहाँ से एक लाइन लिखना है और ये सारी समस्याएँ हैं। कम से कम आपको ये सारे लिख लेने हैं थोड़े-थोड़े करके। देखिए ये सारे तो संक्षेप में हैं, ठीक है, ये सारे संक्षेप में हैं पाँच तक, और जो छठवां है बाढ़ की समस्या, इसके बाद थोड़ा इसमें से लिख लेना है, बस हो गया। छः समस्याएँ हैं टोटल। इसके बाद आगे बढ़ते हुए दूसरा सवाल, बिहार में कौन-कौन सी फसलें लगाई जाती है जो हम खेती करते हैं बिहार में, किसान करते हैं, वो बताना है कौन-कौन सी फसलें उगाई जाती है। किसी एक फसल के मुख्य उत्पाद का हमें व्याख्या भी कर लेना है। देखिए इसका आंसर हम लिखेंगे। पहले आपको ये लाइन लिखना ज़रूरी है, बिहार एक कृषि प्रधान राज्य है, यहाँ 80% आबादी कृषि पर डिपेंड है, ठीक है, यहाँ तक हो गया। और यहाँ पे चार प्रकार की फसल उगाई जाती है, भदई, अगहनी, रबी और गर्मा, ठीक है। ये लाइन लिखना है, फिर ये भी लाइन लिख लेना है, ये पूरा नहीं लिखना है, ये हो गया। और एक के बारे में बताना है तो हम गेहूं के बारे में यानी रबी फसल के बारे में बता देते हैं, या आप धान के बारे में भी बता सकते हैं, खरीफ फसल के बारे में। तो इसमें से यहाँ तक लिख लेना है, इसमें ज़िले भी आ जाएंगे कौन-कौन से हैं उत्पादन के, बस हो गया। इसके बाद देखिए 25 नंबर सवाल क्या है, बिहार की मुख्य नदी घाटी परियोजनाओं के नाम हमें बताना है और सोन अथवा कोसी दोनों में से कोई एक, चाहे आप सोन के बताएं या कोसी के बताएं, परियोजना के बारे में महत्व बताना है। सबसे पहले बिहार में जो नदी मुख्य नदी घाटी परियोजनाएं हैं उसका नाम हम बताएंगे। चलिए देखिए इसका आंसर हम इस तरीके से लिखेंगे। देखिए इसका आंसर हम यहाँ से करेंगे, बिहार में बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं का विकास किया गया है, ठीक है, और इन उद्देश्यों के लिए किया गया है, ठीक है, जल विद्युत, सिंचाई, मछली पालन, पेयजल, इन सारे उद्देश्यों के लिए किया जा किया गया है। और कौन-कौन सी हैं ये हो गया। और एक के बारे में हमें लिखना है तो सोन नदी घाटी परियोजना के बारे में आप यहाँ तक लिख लीजिए, ठीक है, हो गया इसका आंसर।
इसके बाद देखिए 26 नंबर क्या है, बिहार में वन्य जीवों के संरक्षण पर विस्तार से हमें चर्चा करना है। देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे, तो बिहार में वन्य जीवों को बचाने के लिए, संरक्षण करने के लिए क्या-क्या उपाय किए गए हैं, ये पूरा लिखते हुए देखिए एक राष्ट्रीय उद्यान है और 14 अभ्यारण्य भी हैं, ठीक है, 14 अभ्यारण्य है और एक राष्ट्रीय उद्यान है जो पटना में है। तो बस यहाँ तक कर लेना है, ये पूरा लिखते हुए यहाँ से यहाँ तक। तो इस तरीके से हमारा सेशन समाप्त हुआ। धन्यवाद।